देश भर में हो रही भारी ऑक्सीजन की किल्लत और इससे हो रही मौतों पर देश के सर्वोच्च न्यायालय ने एक बार फिर से संज्ञान लिया है। सुप्रीम कोर्ट ने इस बार एक Task Force का गठन किया है। ये Task Force के सदस्य ऑक्सीजन की उपलब्धता और डिस्ट्रीब्यूशन का आकलन करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने देश भर में वैज्ञानिक, तर्कसंगत और न्यायसंगत आधार पर मेडिकल ऑक्सीजन की उपलब्धता और वितरण का आकलन करने के लिए एक बारह सदस्यीय national task force का गठन किया है। यह Task Force covid 19 के इलाज के लिए जरूरी दवाओं की तर्कसंगत और समान उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए उपाय सुझाएगा और महामारी की वजह से पैदा हुई बाकी चुनौतियों से निपटने के लिए सदस्यों के वैज्ञानिक और विशेष ज्ञान के आधार पर इनपुट भी प्रदान करेगा। Task Force की रिपोर्ट्स केंद्र और सुप्रीम कोर्ट को सौंपी जाएंगी। सूत्रों के हवाले से पता चला है, यह आदेश देने वाली सुप्रीम कोर्ट की दो सदस्यों की बेंच ने Task Force के हर सदस्य से व्यक्तिगत तौर पर बात की है। यह Task Force अगले एक हफ्ते के भीतर अपना काम शुरू कर देगी। Task Force को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि यह अभूतपूर्व मानव संकट से निपटने के लिए दिमागों के साथ आने और वैज्ञानिक रणनीतियों के निर्माण में सुविधा देगा। इस national task force में West Bengal University of Health Sciences के पूर्व vice chancellor doctor Bhabatosh Biswas, Gurugram Medanta hospital के चेयरपर्सन और managing director doctor Naresh Trehan जैसे नाम भी शामिल हैं। तो ये सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला है। आगे क्या कुछ अपडेट होती है हम आपको बताते हैं। मैं आयुष तिवारी हूँ और आप Voxy Talksy हिंदी को देख रहे हैं। धन्यवाद।